तो मित्रों, हमने एक छः इंच का बॉक्स बनाया है और इसकी लंबाई है चार फीट और इस बॉक्स को हम इस दीवार के ऊपर फिट करने वाले हैं। अगर आप कंप्लीट ध्यान से समझ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस बॉक्स को बहुत ही मजबूती से इस दीवार के ऊपर कैसे फिट करते हैं। तो अब मैं जो ये बॉक्स की जो पीछे वाली प्लाई है उसके अंदर मैं ये फ्री होल कर लेता हूँ।
फ्री होल आपको वही करना है जो आप दीवार के अंदर गिट्टी लगाना चाहते हैं। अगर आपके पास पतले स्क्रू हैं तीन इंच के तो आप छः एम एम की गिट्टी लगाएँ। लेकिन अगर आपके पास कोई जाड़े स्क्रू हैं तीन इंच के तो आप आठ एम एम की गिट्टी लगाएँ। तो मेरे पास पतले स्क्रू हैं तीन इंच के तो मैं यहाँ पर इस मशीन के अंदर छः एम एम का बीट लगा के इस प्लाई के अंदर होल कर लेता हूँ। और ऊपर की साइड में तीन होल करेंगे और नीचे की साइड में तीन होल करेंगे, टोटल छः होल करेंगे। अब मैं क्या करूँगा, ये जो अलमारी बनी हुई है इससे पंद्रह इंच छोड़ के मुझे इस साइड में इस बॉक्स को लगाना है। तो आप अपनी इच्छा अनुसार जहाँ पर आपको लगाना है वहाँ पर आपको साइड में मार्किंग कर लेना है। तो मुझे यहाँ पर पंद्रह इंच की जगह छोड़कर इस बॉक्स को इधर लगाना है, तो मैं यहाँ पर पंद्रह इंच पर मार्किंग कर लेता हूँ। और नीचे की साइड में मुझे ये साढ़े उन्नीस इंच की जगह छोड़नी है, उसके बाद में इस बॉक्स को लगाना है। तो आप अपनी इच्छा अनुसार ऊपर नीचे जहाँ पर आपको लगाना है वो हिसाब से आप लगा सकते हैं। अब यहाँ पर आपको नीचे मार्किंग भी आप कर सकते हैं, या फिर आप जितने आपको ऊपर रखना है बॉक्स को उसी लंबाई का आपको लकड़ी के दो सपोर्ट कटिंग कर लेना है। ध्यान रखें मित्रों, दोनों सपोर्ट एक लेवल में होने चाहिए, फ़र्क नहीं होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर ये दो सपोर्ट कटिंग कर लिया हूँ और नीचे इन दोनों को खड़ा कर देंगे। और अब हम क्या करेंगे, इस बॉक्स को इन सपोर्टों के ऊपर रख देंगे। और उसके बाद में जो हमने साइड में जो मार्किंग किया है वो मार्किंग हमें मिला लेना है बरोबर। तो ये मार्किंग हमारा बरोबर मिल गया है। अब हम क्या करेंगे मित्रों, जो हमने पीछे की साइड में होल किया है वही होल हमें दीवार के ऊपर निशान लगाना है। तो मैं यहाँ पर इस हैमर की मदद से इस दीवार के ऊपर मार्किंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पर हम जितने भी होल किए हैं इन सभी का दीवार के ऊपर मार्किंग कर लेंगे। मार्किंग हो गए हैं अपने। अब हम क्या करेंगे, इस बॉक्स को नीचे उतार लेंगे। मित्रों, अपन चाहते तो डायरेक्ट भी इसको लगा सकते थे, लेकिन बॉक्स बहुत छोटा है तो इसके अंदर हथौड़ी चलेगी नहीं। अपना जो स्क्रू है वो बरोबर दीवार के अंदर जा नहीं पाएगा, कि अपनी जो गिट्टी है वो बाहर ही रह जाएगी। तो ये हमारा बॉक्स नीचे आ गया है और अब हम यहाँ पर दीवार में होल कर लेते हैं। ध्यान रखें मित्रों, होल आपको उतना ही करना है जितना आपका स्क्रू बड़ा है। तो मेरा तीन इंच का स्क्रू है, तो मैं यहाँ पर इस पाने के ऊपर टेप लगाया हूँ और अब मैं यहाँ पर ये सभी जो मार्किंग हुए हैं यहाँ पर होल कर लेता हूँ।
और अब हम क्या करेंगे, जो अपने होल हुए हैं उस होल के अंदर हमें छः एम एम की गिट्टी लगा देनी है। तो मैं यहाँ पर ये छः एम एम की गिट्टी जो दीवार के अंदर लगा देता हूँ। और अब हमें स्क्रू लेना है। उसके बाद में जो अपनी गिट्टी जो दीवार की लेवल है उसको अंदर करनी है। तो जो हमारा दीवार के ऊपर जो प्लास्टर हो रहा है उससे भी गिट्टी को थोड़ा अंदर लगाना है। तो मैं स्क्रू की मदद से इन गिट्टी को अंदर कर लेता हूँ। तो ये अपनी सारी गिट्टियाँ अंदर चली गई हैं। अब हम क्या करेंगे, स्क्रू को खोल देंगे। तो एक एक करके सभी स्क्रू खोलेंगे। ये स्क्रू खुल गए हैं। उसके बाद में क्या करेंगे, इस बॉक्स को इसके ऊपर वापस रखेंगे अपने सपोर्ट के ऊपर, और वापस अपना साइड का जो मार्किंग है वो मिला लेंगे। तो अपने होल भी सभी मैच हो जाएंगे। तो अब ये हमारे सभी होल मैच हो गए हैं, निशान के बरोबर हमारा जो बॉक्स है वो आ गया है। और अब हम क्या करेंगे मित्रों, जो अपने स्क्रू की जो चूड़ी है वो गिट्टी के अंदर पकड़ा देनी है। दो दो चूड़ी, तीन तीन चूड़ी गिट्टी के अंदर सभी स्क्रू को पकड़ा लेनी है। और अब हम क्या करेंगे, इन स्क्रू को बरोबर टाइट कर देंगे। ध्यान रखें आपको, अगर आप कहीं होल करते हैं दीवार के अंदर और अगर कहीं खाली आ जाता है तो आप वहाँ पर दूसरा होल कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जो आपका होल खाली आया है उसमें आपका स्क्रू टाइट नहीं होगा। तो इस चीज़ का आपको थोड़ा ध्यान में रखना है। और ये हमारे सभी स्क्रू टाइट हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, जो अपने नीचे सपोर्ट लगे हैं उनको निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हो अपना जो बॉक्स है वो कितना मजबूती से फिट हुआ है। मैं आपको ऊपर चढ़ के दिखा देता हूँ। या आप देख सकते हो अपना जो बॉक्स है वो कितना मजबूत फिट हुआ है, बिल्कुल टच से मस नहीं हो रहा है, बहुत ही मजबूती से अपना जो बॉक्स है फिट हुआ है। तो इसी तरीके से आप ये बॉक्स फिट कर सकते हैं। जय हिंद।